जय हिंद मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। ये हम लेकर आए हैं एक्सप्रेसवे सीरीज़ के अंतर्गत लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को आज इस वीडियो में देने वाले हैं कई एक्सप्रेसवे के बारे में। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे जो कि दिल्ली और मुंबई को कनेक्ट करेगा, Delhi Mumbai expressway बन करके तैयार हो चुका है। देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की मंजूरी का इंतजार हो रहा है। इसी महीने इस एक्सप्रेसवे का उद्घाटन होगा। दिल्ली से दौसा तक 220 किलोमीटर का हिस्सा बन करके तैयार हो चुका है, उसी का उद्घाटन किया जाएगा। Delhi Mumbai expressway greenfield expressway है और देश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होने वाला है और इसे एट लेन के हिसाब से बनाया गया है और इसे समय अनुसार 12 लेन तक इसको बढ़ाया जा सकता है। दुनिया में अभी तक यह सबसे लंबा एक्सप्रेसवे है। Delhi Mumbai expressway कॉरिडोर को पूरी तरह से कंप्लीट करने के लिए दिसंबर 2023 तक का समय लिया जा रहा है। दिल्ली से मुंबई के बीच की दूरी 1380 किलोमीटर की दूरी है और इतना ही लंबा यह एक्सप्रेसवे बन रहा है और दिल्ली मुंबई के बीच की दूरी मात्र 12 घंटे में तय की जा सकती है इस एक्सप्रेसवे के पूरी तरह से बन जाने के बाद। और दूसरी अपडेट है Lucknow outer ring road को लेकर के प्रक्रिया बहुत तेज़ी से चल रही है और 2023 के लास्ट तक आउटर रिंग रोड का काम कंप्लीट कर लिया जाएगा। और Lucknow outer ring road नीचे आउटर रिंग रोड रहेगी और Kanpur Lucknow expressway outer ring road के ऊपर से गुजरेगा, जैसा कि आप इस फोटो में देख सकते हैं। और अगला अपडेट है Lucknow कानपुर एक्सप्रेसवे को लेकर भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने काम तेज कर दिया है और सरोजनी नगर के पास जो संस्था है ने अपना कास्टिंग यार्ड बनाने का काम शुरू कर दिया है। आउटर रिंग रोड 18वें और 12वें किलोमीटर पर कनेक्ट होगा। इसके अलावा यह एक्सप्रेसवे आउटर रिंग रोड के साढ़े पाँच मीटर ऊपर से निकलेगा। Lucknow कानपुर एक्सप्रेसवे, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, तिरसठ किलोमीटर का Lucknow कानपुर एक्सप्रेसवे बन रहा है। जल्द गोमती एक्सप्रेसवे के बारे में भी लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को देंगे हम। गोमती एक्सप्रेसवे जो कि बनने वाला है, जैसे भी आगे जो भी अपडेट आती है उस एक्सप्रेसवे से रिलेटेड आपको हम वीडियो के माध्यम से जानकारी देंगे। यदि गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे की बात की जाए तो गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे छप्पन प्रतिशत वर्क जो है गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे का वो पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया गया है। गाजीपुर से माझी घाट तक बनने वाला ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के बारे में अभी मुआवजा सर्किल रेट बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा, अभी इसके बारे में दोस्तों कोई जानकारी, सटीक जानकारी नहीं मिल पा रही। हालांकि सूत्रों द्वारा किसानों के साथ उच्च अधिकारियों की काफ़ी बार मीटिंग हो चुकी है, लेकिन अभी तक उसमें कोई निर्णय नहीं निकला है। माझी घाट ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे में क्या सर्किल रेट बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, उसके बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है। जैसे ही कोई जानकारी आती है तो हम अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को ज़रूर अवगत कराते रहेंगे। उसके लिए दोस्तों आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। एक और अपडेट है, यूपी से ही kanpur outer ring road का निर्माण बहुत जल्द शुरू हो जाएगा। कई वीडियो हमने बना रखे हैं kanpur outer ring road से संबंधित, प्लेलिस्ट में जाकर के आप वीडियो देख सकते हैं। जैसे ही kanpur outer ring road का वर्क शुरू होगा हम आपको अपडेट देते रहेंगे। तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और यदि चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।